Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम synthesisofsentences की एक्सरसाइज नंबर सिक्स का सॉल्यूशन करेंगे और इसमें हमें क्या करना है, सिंपल सेंटेंस बनाना है बाय यूजिंग Adverb और Adverbial Phrase. तो Adverb या Adverbial Phrase का यूज़ करके सिंपल सेंटेंस कैसे बनाया जाता है, इसको मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, उसका वीडियो आपको मिल जाएगा इसी चैनल पर एक अलग प्लेलिस्ट में, और उसमें सिंथेसिस की बहुत सारी वीडियोस हैं, जितने नियम हैं तो वे भी आपको वीडियोस मिल जाएँगी। अभी हम इसका पहला सेंटेंस देखते हैं। द रोज़ हैज़ थॉर्न्स, यानी कि जो रोज़ होता है गुलाब, उसमें थॉर्न्स कांटे होते हैं। दिस इज सर्टेन, ये निश्चित है। तो सर्टेन का Adverb बनेगा सर्टेनली, निश्चित रूप से, और ये वाक्य पूरा द रोज़ हैज़ थॉर्न्स, निश्चित रूप से गुलाब के कांटे होते हैं। या हम ये भी कर सकते हैं, सर्टेनली को लास्ट में ले जाएँगे तो कॉमा नहीं लगेगा। The rose has thorns certainly. दूसरा सेंटेंस देखिए, great people serve their country, महान लोग जो हैं वो अपने देश की सेवा करते हैं। देयर सर्विस इज, यहाँ पर होना चाहिए their, T H E I R, their service उनकी सेवा, इज सेल्फलेस, निस्वार्थ है, होती है, उनकी सेवा निस्वार्थ होती है। तो सेल्फलेस का हो जाएगा सेल्फलेसली। तो great people serve their country selflessly. अगर हम सेल्फलेसली को आगे रख देंगे तो कॉमा लगा के और ये सेंटेंस होगा पूरा। इसके बाद देखते हैं तीसरा, ही वॉज एट फॉल्ट, यानी कि उसने गलती की थी, उसने गलती की थी। There is no doubt in it, तो नो डाउट का बनेगा Adverb अनडाउटेडली, आगे रख देंगे undoubtedly he was at fault, ये बात पूरा। या इसे ऐसे भी कन्वर्ट किया जा सकता है, ही वॉज एट फॉल्ट और इसे पीछे अनडाउटेडली। चौथा सेंटेंस देखते हैं, ही वेंट टू मार्केट, वह मार्केट गया, ही वॉज इन हरी, वह जल्दी में था। तो ये पूरा sentence he went to market और इन हरी ये पीछे, he went to market in a hurry. अब देखिए इन अ हरी का Adverb, ये पूरा Adverbial Phrase है, इसका Adverb हरीडली ये भी यूज़ कर सकते हैं। तो he went to market hurriedly. इसके बाद देखते हैं पांचवा, I shall return by the morning, मैं सुबह तक वापस आ जाऊंगा, लौट आऊँगा। I am definite about it, मैं इसके बारे में डेफिनेट हूँ, निश्चित हूँ। तो डेफिनेट का बनेगा डेफिनेटली, डेफिनेटली निश्चित रूप से, ये पूरा sentence I shall return by the morning.
इसके बाद देखते हैं छठवां, आई थैंक्ड हिम, मैंने उसे धन्यवाद दिया। I did it with all my heart, मैंने ये सब अपने पूरे हृदय से किया। तो आई थैंक्ड हिम, ये पूरा Adverbial Phrase रख देंगे with, with all my heart, मैंने उसे अपने पूरे दिल से धन्यवाद दिया। इसके बाद देखते हैं सातवां, the river was flowing, river नदी फ्लो कर रही थी, बह रही थी। इट्स फ्लो वाज स्लो, इसका जो फ्लो था वो धीमा था। तो ये पूरा sentence the river was flowing और स्लो का हो जाएगा स्लोली, नदी धीरे धीरे बह रही थी। आठवां, ही डिड इट, उसने ये किया। उसके बाद ही डिड इट, उसने ये किया with a great success, success के साथ। तो देखिए ये इतना पार्ट इसमें भी दिया है, तो ये पूरा सेंटेंस ही इतना यही बन जाएगा एक सिंपल सेंटेंस। या विद अ ग्रेट सक्सेस इस पूरे Adverbial Phrase को बदल देंगे सक्सेसफुली, तो ही डिड इट सक्सेसफुली, उसने ये सफलतापूर्वक किया। नौवां, ही, ही स्पेंट ऑल हिज मनी, उसने अपने सभी पैसे खर्च कर दिए। दिस वाज फुलिश, ये मूर्खतापूर्ण था। तो ही spent all his money, foolish का हो जाएगा फुलिशली, उसने मूर्खतापूर्वक अपने सभी पैसे खर्च कर दिए। दसवां है, she will pass the examination, वो एग्जामिनेशन पास करेगी। इट इज सर्टेन, ये निश्चित है। तो सर्टेन का होता सर्टेनली, हम एक सेंटेंस देख चुके हैं, certainly she will pass the examination. या सर्टेनली को पीछे लगाएँगे तो कॉमा नहीं लगेगा, she will pass the examination certainly, ऐसे भी बन सकता है। ग्यारहवां है, द, द लीडर स्पोक, नेता, नेता बोला, और ही H E, he spoke for a few minutes, वह कुछ मिनट्स के लिए बोला। तो ये पूरा सेंटेंस द लीडर स्पोक और ये फॉर अ फ्यू मिनट्स, ये Adverbial Phrase इसी में आ जाएगा। The leader spoke for a few minutes, नेता कुछ मिनट्स के लिए बोला। बारहवां है, he met with an accident, मतलब उसके, उसका एक एक्सीडेंट हुआ। He was fortunate to escape unhurt, वह फॉर्चुनेट भाग्यशाली था, टू एस्केप भागने में, बचने में, unhurt, unhurt H U R T है यहाँ पर, H U R T. Unhurt का मतलब होता है बिना चोटिल हुए, मतलब उसे कोई चोट नहीं पहुँची। तो ये हो गया फॉर्चुनेट का हो जाएगा fortunately, he escaped from an accident without hurt, unhurt का विदाउट हर्ट, बिना चोटिल हुए वो एक एक्सीडेंट से बच गया। इसके बाद तेरहवां है, They refuse to listen to my proposals उन्होंने मेरे प्रपोजल जो है प्रस्ताव को सुनने से मना कर दिया। Their refusal was firm उनका जो रिफ्यूज़ल था, मना मना जो किया उन्होंने, वो था फर्म फर्म यानी कि दृढ़, दृढ़तापूर्वक उन्होंने मना किया। तो they refuse to listen to my proposals firm का हो जाएगा Adverb फर्मली उन्होंने मेरे प्रपोजल्स को दृढ़तापूर्वक मना कर दिया रिफ्यूज़ कर दिया। इसके बाद है चौदहवा I met my friend in the train मैं ट्रेन में अपने फ्रेंड से मिला। The meeting was unexpected meeting unexpected थी यानी कि इसकी आशा नहीं की गई थी। तो अनएक्सपेक्टेड का हो जाएगा अनएक्सपेक्टेडली और ये पूरा sentence I met my friend in the train पंद्रहवा है ही किक्ड द प्लेयर उसने प्लेयर को लात मारी। It was his intention to do so ऐसा करने का उसका इरादा था। तो इसे आपको करना है। इस प्रकार का सेंटेंस आपको मिल जाएगा, जिसमें जिस वीडियो में बताया गया है Adverb या Adverbial Phrase का प्रयोग करके सिंपल सेंटेंस कैसे बनाते हैं। तो वह वीडियो मिलेगी आपको इसी चैनल पर, प्लेलिस्ट बनी हुई है उसकी अलग से, तो वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।